वो दोनों घोड़े की सवारी कर रहे थे, उन दोनों को बहुत ही अच्छा लग रहा था। मुराद तो गाना भी गा रहा था। अब राइटर सोचते हैं कि जो मुराद है वो क्रेज़ी समझा जाता है। हर फैमिली में एक ना एक क्रेज़ी बंदा होता ही है। मुराद को वंशज समझा जाता था एक क्रेज़ी, एक दूसरे क्रेज़ी बंदे का। वो थे आ, मतलब वो हैं अंकल खुसरोवे। वो सबको ये बोल के चुप करा देते थे कि इस पर ध्यान मत दो, इससे कोई ख़तरा नहीं है। चाहे कोई कुछ भी बात कर रहा हो, किसी भी बारे में बात कर रहा हो, वो एकदम इम्पेशेंट हो जाते थे और बोलते थे कि इसमें कोई ख़तरा नहीं है, इस पर ध्यान मत दो। एक बार तो जब वो बार्बर की शॉप पे अपनी मस्टैच मूछ ट्रिम करवा रहे थे तो उनका बेटा एट ब्लॉक्स दूर से भागता हुआ आया कि पापा हमारे घर में आग लग गई है, लेकिन फिर भी अंकल खुसरोवे बोले कि इसमें कोई नुकसान नहीं है, इस पर बिल्कुल ध्यान मत दो। फिर बार बार बोला कि लेकिन आपका बेटा बोल रहा है कि आपके घर में आग लग गई है, फिर भी अंकल खुसरोवे बोले enough, it is no harm. मैंने कहा ना, ये जो कज़िन है राइटर का मुराद, ये इनका वंशज समझा जाता है। हाँ, मुराद के फादर जो हैं वो ज़ोरैब हैं, वो सिर्फ प्रैक्टिकल हैं और कुछ नहीं। एक्चुअली उनकी ट्राइब में ऐसे ही होता था, आप किसी की बॉडी के फादर हो सकते हो, लेकिन आत्माओं के जो फादर होते हैं या आत्माओं का डिस्ट्रीब्यूशन उनकी ट्राइब में आवारा और मनमौजी तरीके से किया जाता था। अब वो मतलब घोड़े की सवारी कर रहे हैं और मुराद गाना गा रहा है। एट लास्ट मुराद बोलता है कि राइटर को कि अब तुम नीचे उतरो, मुझे अकेले सवारी करनी है। फिर राइटर बोलते हैं ठीक है, फिर मुझे भी अकेले सवारी करवाओगे? फिर कज़िन बोलता है कि मेरा एक तरीका है घोड़ों के साथ, अगर ये तुम्हें सवारी करने दे घोड़ा तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो राइटर बोलते हैं हाँ हाँ मैं भी कर लूँगा, मेरा भी एक तरीका है घोड़ों के साथ। फिर उतर जाते हैं राइटर। फिर मुराद किक करता है हील्स से और हॉर्स पर और चिल्लाता है कि वज़ीरे भागो, और वो घोड़ा अपने पीछे के पैरों पर खड़ा हो जाता है, हिनहिनाता है और एकदम से बहुत तेज़ भागता है। तो ये जो सीन था ये बहुत ही वंडरफुल लग रहा था राइटर को भी। मुराद घोड़े की सवारी करते हुए फील्ड फील्ड में गया जो सूखी घास का फील्ड था, और सिंचाई की नालियों को क्रॉस किया और पाँच मिनट बाद पसीने से तरबतर होकर वापस लौटा। अब सूरज उग रहा था, लेकिन अब राइटर का टर्न था सवारी करने का। तो उन्होंने बोला कि ठीक है अब तुम सवारी करो। तो राइटर चढ़ गए हॉर्स की पीठ पर, लेकिन उन्हें एकदम से थोड़ा सा डर लगा, घोड़ा हिला भी नहीं। फिर उसने बोला कज़िन ने कि किक करो उसकी मसल्स पर, किसका वेट कर रहे हो। फिर हमारे राइटर किक करते हैं घोड़े की मसल्स पर और वो दोबारा हिनहिनाता है घोड़ा और भागने लगता है। अब राइटर को कुछ नहीं पता था कि क्या करना है। वो घोड़ा इरिगेशन डिच और खाली मैदानों में भागने के बजाय बागों में चला गया और बागों को उजाड़ दिया और लास्ट में तो राइटर को गिरा दिया और फिर भाग गया।
फिर मुराद आया भागते हुए कि मुझे तुम्हारी कोई चिंता नहीं है, घोड़े को ढूंढो जल्दी, अगर तुम्हें मिल जाए तो मुझे बताना। आधे घंटे बाद घोड़ा मिल जाता है उनके कज़िन को। वो बोलते हैं कि ठीक है, अब तो पूरी दुनिया जाग चुकी है, तो अब या तो हम इसे वापस कर दें या इसे कल सुबह तक छिपा दें। जब ये बात बोल रहा था उनका कज़िन तो वो बिल्कुल भी परेशान नहीं नज़र आ रहा था। तो फिर राइटर पूछते हैं कि हम कहाँ छुपाएंगे? फिर कज़िन बोलता है कि मुझे एक जगह पता है। अब राइटर पूछते हैं कि तुमने कितने दिन पहले चुराया था ये घोड़ा? क्योंकि राइटर को ऐसा लगा कि ये काफ़ी दिनों से ये सुबह की सवारी कर रहा है घोड़े की। अब क्योंकि पता था उसे कज़िन को कि राइटर को भी कितना शौक़ है घोड़े की सवारी करने का, इसीलिए वो आज आया, शायद वो सवारी काफ़ी दिनों से कर रहा था। तो अब वो कज़िन बोलता है, घोड़ा चुराया? किसने बोला तुम्हें घोड़ा चुराया? तब राइटर बोलते हैं, हाँ मतलब मेरा ये है कि तुम कितने दिन से घोड़े की सवारी कर रहे हो? तो वो बोलता है कज़िन कि आज सुबह से। तो फिर राइटर पूछते हैं, क्या तुम सच बोल रहे हो? फिर वो बोलता है कज़िन, ऑफ कोर्स नॉट, मैं सच नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन अगर हम पाए गए तो हमें यही बोलना है। तुम्हें सिर्फ इतना पता है कि हमने आज सुबह से घोड़े की सवारी करना शुरू की। फिर राइटर ने बोला ठीक है। फिर he walked the horse quietly to the barn of a deserted vineyard. तो एक खाली जगह थी, वो वहाँ पर गए दोनों और घोड़े को छुपा दिया। फिर वो दोनों घर की ओर चल पड़े। अब वो बोलता है उनका कज़िन कि ये इजी नहीं है घोड़ों के साथ डील करना, तुम भी सीख जाओगे जब तुम तेरह साल के हो जाओगे। नेक्स्ट पार्ट नेक्स्ट वीडियो में।